Hi guys, welcome back to my channel. आज हम बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस sabudana khichdi बनाने वाले हैं। होप कि आप लोगों को रेसिपी पसंद आएंगी। अगर रेसिपी पसंद तो मेक श्योर आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो चलिए हम हमारी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। साबूदाना लिया है हमने यहाँ पे 250 ग्राम। ऑयल लिया है हमने यहाँ पे Half cup. फली दाने लिए हैं हमने यहाँ पे Half cup. हरी मिर्च ली हमने आठ से दस बारीक कटी हुई। हरा धनिया लिया हमने बारीक कटा हुआ Half cup. प्याज लिया हमने वन कप बारीक चॉप की हुई। Half cup हमने टोमेटो लिए दो बारीक चॉप किए हुए। छः से आठ कड़ी पत्ते। नमक लिया है वन टेबलस्पून, haldi powder half tablespoon, one tablespoon ज़ीरा, हाफ टेबल स्पून राई। एक कढ़ाई ली है, उसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। फली दाने ऐड करेंगे, इसे हमें फ्राई करना है। जैसे ही फली दाने क्रैकल हो जाएंगे हम इसे निकाल लेंगे। फली दाने क्रैकल होना शुरू हो चुके हैं, अब हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे। अब हम सेम कढ़ाई में प्याज ऐड करेंगे, हरी मिर्च ऐड करेंगे, कड़ी पत्ते ऐड करेंगे, टोमेटो ऐड करेंगे। हमें टोमेटो को सॉफ्ट होने तक पकाना है। हम इसमें ज़ीरा, राई ऐड करेंगे, हल्दी, नमक और इसे मिक्स करेंगे।
अब हम इसमें फली दाने ऐड कर देंगे जो हमने फ्राई किए थे। अब हम इसमें साबूदाना ऐड कर देंगे। साबूदाने का हमने पाँच से छः घंटे भिगो के रखा हुआ था, उसका पानी फेंक देंगे और इसमें डाल देंगे। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। हमें साबूदाने को ट्रांसपेरेंट होने तक पकाना है। देखिए साबूदाना ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब हम इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। ये रेसिपी बहुत ही इजी और सिंपल है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। आप भी इसे ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद है तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching our video.